इस Video में दोस्तों मैं आप लोगों को आज के ट्रेंडिंग लीक्स बताने वाला हूं। जी हां, टेक न्यूज़ नहीं, ट्रेंडिंग लीक्स बताने वाला हूं, जो कि इंपॉर्टेंट लीक्स एंड थोड़े पक्के लीक्स है। तो आप लोगों को एक ही Video में काफ़ी तगड़े लीक्स देखने के लिए मिल जाएंगे। तो आपको अगर पसंद आता है ऐसा Video तो लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि मुझे ऐसे वीडियोज़ लाने चाहिए या फिर नहीं चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे Samsung के बारे में। Samsung यहाँ पे एक नया डिवाइस लॉन्च कर दिया है, Samsung Galaxy A eight S। अब इसमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है। ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप इसका हाईलाइटिंग पॉइंट नहीं है, कुछ इंटरेस्टिंग बात नहीं है। इंटरेस्टिंग बात है दोस्तों इसका डिस्प्ले। यहाँ पे आप लोगों को Infinity-O Display देखने के लिए मिलता है, जो कि Samsung ने बताया था कि डिस्प्ले के अंदर आप लोगों को एक छेद मिलेगा फ्रंट फेसिंग कैमरा के लिए। लिटरली वही करके यहाँ पे Samsung ने इस गैलेक्सी A eight S को ऑफिशियली लॉन्च कर दिया है। यहाँ पे आप लोगों को दोस्तों टॉप लेफ्ट कॉर्नर में एक छेद मिलेगा जहां पे फ्रंट फेसिंग कैमरा प्लेस किया गया है, लेकिन भैया बॉटम में चिन्ह मिल रहा है, तो मतलब वो करने का क्या फायदा हुआ, बॉटम का चिन्ह भी हटा देते तो लाइक ट्रू बेजललेस डिस्प्ले देखने के लिए मिलता। बट जो भी है यहाँ पे छेद वाला स्क्रीन हमें देखने के लिए मिल गया है, तो शायद से एस टेन के लिए, एस टेन फैमिली के लिए यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग आ सकता है। स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो Qualcomm Snapdragon seven ten processor आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, छह जी बी और आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज देखने के लिए मिलेगा। कैमराज हाईलाइटिंग पॉइंट है तो कैमरा यहाँ पे तीन दिए गए हैं रेयर में। यहाँ पे आप लोग को चौबीस मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर मिलता है एफ वन पॉइंट सेवन एपर्चर के साथ, और प्राइमरी सेंसर के आजू बाजू दोस्तों एक रिंग बनाया गया है। ग्रे वेरिएंट में आप लोगों को दोस्तों गोल्डन कलर का रिंग मिलता है। यहाँ पे थोड़ा कुछ इंटरेस्टिंग डिजाइन करने की कोशिश किया है। यहाँ पे चौबीस मेगापिक्सल का सेंसर के साथ एक टेलीफोटो लेंस मिलता है आप लोगों को टेन मेगापिक्सल का, जो कि two x optical zoom provide करता है, और पांच मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है पोर्ट्रेट फोटोज के लिए। यहाँ पे ये है दोस्तों ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप इस गैलेक्सी A eight S का। फ्रंट फेसिंग कैमरा दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को चौबीस मेगापिक्सल का ही मिलता है, जो कि डिस्प्ले के छेद के अंदर प्लेस किया गया है। बाकी के स्पेसिफिकेशंस अगर आपको पढ़ने हैं तो लिंक नीचे description में है, आप जाके पूरा न्यूज पढ़ सकते हैं कि इस डिवाइस में आप लोगों को क्या कुछ आउट ऑफ the box देखने के लिए मिल जाता है। तो डिस्प्ले में छेद वाला जो कैमरा है, मतलब Infinity-O Display जो है दोस्तों यहाँ पे, इसके लिए सब लोग पीछे में लाइन लगा चुके हैं। Huawei लाइन लगा चुका है, Honor लाइन लगा चुका है, Xiaomi line लगा चुका है, और यहाँ पे Lenovo भी शायद से कुछ लाइन वाइन लगा के रखा है, बट Lenovo पे बिलीव नहीं है अभी किसी के भी। Huawei का सब ब्रांड Honor भी यहाँ पे एक छेद डिस्प्ले वाला डिवाइस लॉन्च करने वाला है, जिसका नाम है दोस्तों Huawei Honor View twenty. जी हाँ, Honor View twenty एक ऐसा डिवाइस है जहां पे आप लोग को डिस्प्ले के अंदर छेद मिलेगा Samsung Galaxy A eight S जैसा ही। तो यहाँ पे उस छेद डिस्प्ले वाला, मतलब Infinity-O Display वाला जो है यहाँ पे ट्रेंड आ चुका है, सभी लोग उसके पीछे पागल हो चुके हैं। यहाँ पे ये दोस्तों ऑफिशियली Honor ने ही टीज कर दिया है कि हम लोग भैया यहाँ पे we twenty लाने वाले हैं डिस्प्ले में छेद के साथ, जहाँ पे फ्रंट फेसिंग कैमरा प्लेस किया जाएगा। सेम पोजीशन है टॉप लेफ्ट कॉर्नर में। और अड़तालीस मेगापिक्सल वाला और एक डिवाइस यहाँ पे लॉन्च हो सकता है Xiaomi की तरफ से, जो कि Xiaomi का एक Redmi phone होगा, एक फ्लैगशिप फोन होगा, जहां पे आप लोगों को दोस्तों अड़तालीस मेगापिक्सल का सेंसर देखने के लिए मिल सकता है। तो यही थे दोस्तों आज के कुछ ट्रेंडिंग लीक्स। उम्मीद है आपको ये Video पसंद आया होगा, थोड़ा मसाला मिला होगा। अगर इंटरेस्टिंग लगा ये Video तो लाइक करके जरूर कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि मुझे ऐसे और वीडियोस लाने चाहिए जिसमें आप लोग को एक ही Video में तगड़े तगड़े लीक्स कंपाइल करके दिए दे दूंगा मैं। तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि ये Video कैसा लगा और अपना सजेशन जरूर दीजिएगा। लाइक कीजिएगा Video को, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स फैमिली सभी के साथ। मैं मिलूंगा ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग Video में, तब तक के लिए बाय।